हेलो फ्रेंट्स आई हम इस प्रवन को सॉल करते हैं question क्या कियता है the value of 75.8 square minus 55.8 square by 20 is क्या किया रहा question इस 75.8 square minus 55.8 square को अगर हम divide कर दें 20 से तो उसकी value हमें पूछता है क्या value आएगा चार option देवें चार option मैंसे जो सही option है वो हमें बताना है तो आप इसको देख पाएंगे इस वाले part को denominator को अगर आप देहां से देखेंगे तो यह किस form में है वो है a square minus b square के form में अगर नीचे denominator भी इसी के expansion के कुछ इस form में हो तो हमारे लिए आसान हो जाएगा question तो हम अगर नीचे देखेंगे इनके बीच के जो difference है 75.8 और 55.8 इन दोनों के बीच का difference क्याता है 20 आता है और नीचे में हमें क्या दिया हुआ हुआ है तो हम लेटर में 20 दिया हुआ है means a minus b के form में नीचे है उपर किसके form में है a square minus b square के form में है तो आप यहाँ पर देख लिए a square minus b square ठीक है तो यह expression इसी तरह से आ जाएगा इसको आप further आप expand करेंगे a square minus b square को तो क्या हैगा a plus b a minus b और denominator में क्या है a minus b पहले से है a minus b a minus b denominator denominator में cancel out हो जाएगा आपको value जो बचेगी a plus b बचेगी और a plus b की जो value है वो क्या है वो है 75.8 plus 55.8 that's turn out to be 131.6